बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। तो आज हम शो करेंगे gamma one by two equals to under root pi. ठीक है स्टूडेंट्स, तो आज हमने क्या proof करना है कि gamma वन बाई टू किसके इक्वल होता है, अंडर रूट पाई के। तो इसका सोल्यूशन देखिए आपने किस तरह करना है। As we know that, as we know, ठीक है, हमें पता है कि integral zero to pi by two, ठीक है, cos two x minus one, cos power two x minus one theta into sine two y minus one theta, sine power two y minus one theta into d theta equal होता है हमारे पास gamma x gamma y divide two into gamma x plus y. ये हमारे पास जनरल फार्मूला है जिसमें हमारे पास क्या होता है, integral zero to pi by two cos power two x minus one theta minus sine power two y minus one theta into d theta equal होता है gamma x gamma y divide two into gamma x plus y. इससे हमने शो करना है कि गामा वन बाई टू किसके इक्वल आएगा, अंडर रूट पाई के। ठीक है, तो मैं क्या करता हूँ, put x is equals to one by two and y is equals to one by two. X की जगह भी वन बाई टू पुट करेंगे और वाई की जगह भी हम क्या पुट करेंगे, वन बाई टू पुट करेंगे। तो ये हमारे पास इक्वेशन वन, इसका मैं नेम देता हूँ। तो इस इक्वेशन में हम x की जगह वन बाई टू और y की जगह वन बाई टू पुट करेंगे। तो देखिए आपके पास क्या आएगा, zero to pi by two cos two x की जगह वन बाई टू इंटू, ठीक है, और साथ माइनस वन, और यहाँ पर आ जाएगा theta into sine power two y की जगह वन बाई टू माइनस वन, साथ आ जाएगा theta d theta equals to gamma x की जगह भी one by two and gamma y की जगह भी one by two divide two gamma आपके पास क्या आ जाएगा, x की जगह one by two plus one by two. ठीक है स्टूडेंट्स, नाउ इधर देखिए टू और टू आपस में कैंसिल हो जाएंगे, यहाँ पर भी टू और टू आपस में क्या हो जाएंगे, कैंसिल। तो आपके पास क्या बचेगा, zero to pi by two, ठीक है, ये यहाँ पर वन बचे, जब टू और टू कैंसिल तो वन, वन से वन माइनस करेंगे तो क्या आएगा, जीरो। मीन्स कॉस पावर हमारे पास क्या रह जाएगी, जीरो थीटा इंटू साइन भी वन माइनस वन आएगा तो साइन की पावर भी आपके पास क्या आ जाएगी, zero theta into d theta equals to, यहाँ पर देखिए gamma one by two gamma one by two दो दफ़ा लिखा हुआ है तो इसको मैं यूँ लिख सकता हूँ ना, gamma one by two whole square.
डिवाइड टू अपनी जगह पर और one by two plus one by two. जब वन बाई टू और वन बाई टू को ऐड करेंगे तो हमारे पास का आंसर आएगा वन, गामा वन। और हमें पता है गामा वन किसके इक्वल होता है, वन के इक्वल होता है, ठीक है ना। इधर देखिए आपके पास क्या बन जाएगा, zero to pi by two, ठीक है, कॉस पावर ज़ीरो यानी कि एनीथिंग पावर ज़ीरो हमारे पास वन के इक्वल होता है, तो कॉस पावर ज़ीरो भी वन के इक्वल हो जाएगा, साइन पावर ज़ीरो भी वन के इक्वल, तो यहाँ पर सिर्फ आ जाएगा डी थीटा, वन आता है लेकिन वन को हम शो नहीं करते, चलो मैंने वन लिख दिया, ठीक है, equals to gamma one by two whole square divide, तो ये गामा वन किसके इक्वल होता है, वन के इक्वल होता है, नीचे आपके पास आ जाएगा टू, ठीक है। नाउ इस इंटीग्रल को सॉल्व करें, तो जब हम वन का इंटीग्रल लेंगे विद रिस्पेक्ट टू थीटा तो आपके पास आ जाएगा थीटा, ठीक है, और इसके साथ यहाँ पर लिमिट लिख देंगे zero to pi by two is equals to gamma, ये आपके पास गामा है one by two square divided by two, ठीक है। तो ये लिमिट पुट करें, अपर लिमिट थीटा की जगह पहले अपर लिमिट पुट करेंगे pi by two minus lower limit theta की जगह जीरो पुट करें is equals to gamma one by two square divide two, ठीक है स्टूडेंट्स। तो पाई बाई टू से जीरो माइनस करें तो हमारे पास पाई बाई टू ही आता है, तो यहाँ पर आपके पास आ जाएगा pi by two is equals to gamma one by two square divide two. तो टू और टू आपस में क्या हो जाएंगे, कैंसिल, तो मैं इसको अरेंज करके लिख लेता हूँ, मेरे पास आ जाएगा gamma one by two square equals to pi. तो मैंने स्क्वायर को ख़त्म करना है, तो taking square root on both side, तो यहाँ पर आपके पास आ जाएगा gamma one by two equals to under root pi. और हमने यही शो करना था कि गामा वन बाई टू हमारे पास किसके इक्वल होता है, अंडर रूट पाई के। Okay students.